तो गाइस जैसे कि आप लोग ने लास्ट एपिसोड के एंड में देखा था, यहाँ पर यान उन तीनों बॉलों को मर्ज करके एक सुपर पावर बनाने वाले हैं अपने लिए। तो दिखाया जाता है वो उस प्लांट से तीनों बॉलों को मान माँगता है, वो उसको दे देती है। यान फिर उन तीनों बॉलों को अपने हाथ में लेता है और अपने क्राफ्टमैन स्किल का यूज़ करते हुए उन सबको मर्ज करता है और इस बार वो कामयाब हो जाता है। एक ज़ोरदार रोशनी आती है और फिर साथ ही यान फैन कामयाब हो चुका है रहता है। यहाँ पर वो पेड़ बोलती है क्या हुआ, क्या तुम फेल हो गए? यान फैन कहता है नहीं, और साथ ही चलाते हुए अपने आइस पावर को रिलीज करता है और कह रहा होता है गेट टॉप। तो दिखाया जाता है यहाँ से ज़मीन से काफ़ी सारे आइस प्लस शेडो वॉरियर्स निकल आते हैं, जैसे वो आइस फ्लेम वॉरियर कह रहा होता है। प्लांट बोलती है ऐसी पावर मैंने ऐसी पावर तो पहले कभी नहीं देखी। और फिर साथ ही यान फिर आइस फ्लेम से कुर्सी भी बना लेता है और उसी के ऊपर बैठ जाता है, कह रहा होता है ये मेरी न्यू साइकिक पावर है लेवल फाइव की आइस फ्लेम किंग। और यहाँ पर यान फैन ने काफ़ी सारे सोल्जर भी निकाल दिए होते हैं अपने पावर का यूज़ करते हुए, बिल्कुल एक नेक्रोमेंसर की तरह। और फिर इसके बाद हमें काफ़ी टाइम बाद का सीन दिखाया जाता है, छः दिनों बाद का सीन, और हमें बताया जाता है कि कल वो फाइनल चैलेंज अरेना ओपन हो जाएगा, लेकिन फिलहाल यान फैन की टीम। और फिर दिखाया जाता है यहाँ पर चूएन को, जो कि अपने पीछे बहुत सारे ज़ॉम्बीज़ को भगाते हुए ला रहा होता है। कहता है मैं सबको यहाँ पर ले आया, अब तुम लोग जल्दी बाहर आओ यार।
और वो
वो गार्ड्स कहते हैं जैसे कि ब्रदर चेन्यू से एक्सपेक्टेड था, वो यहाँ पर सारे ज़ॉम्बीज़ को अटेंड करके ले आया है, ये सारे ही लेवल टू या लेवल थ्री के ज़ॉम्बी होंगे। और दूसरा कहता है अगर चेन्यू ब्रदर की जगह में होता तो मैं तो ऐसा कर ही नहीं पाता, मैं वाकई में उसको एडमायर करता हूँ। जबकि चेन्यू चलाते हुए कहता है तुम दोनों बास्टर्ड बकवास बातें करना बंद करो और जल्दी जाओ बॉस को बुला कर लाओ। वो ज़ॉम्बी चेन्यू को पकड़ने वाले होते हैं, चेन्यू पूरा घबरा जाता है, कह रहा होता है सब खत्म कि तभी उन ज़ॉम्बीज़ के ऊपर एक जोरदार लाइटिंग आकर गिरती है और फिर यहाँ पर थंडर गॉड की एंट्री होती है। वो कहता है you little बच्चे, क्या तुम इन लिटिल ज़ॉम्बी से डर गए? हाँ तो ऐसे में तुम बॉस की कैसे हेल्प करोगे क्रिस्टल कोर को कलेक्ट करने में। और हमें बताया जाता है थंडर गॉड अब लेवल फोर के पीक पर पहुंच चुका है, लेकिन अब यहाँ पर और भी ज़ॉम्बीज़ होते हैं जो कि चेन्यू के पीछे पड़े आते हैं कि तभी यहाँ पर एन यू का लेवल फोर का स्मार्ट फाइटर एक्स वी सेवन आ जाता है, उन लोगों को भून डालता है। यू बोलती है क्या तुम दूसरों को नर्वस करना कम कर सकते हो, जल्दी से इन सबसे छुटकारा पाओ और ये सारे क्रिस्टल जल्दी से बॉस को भेज दो। और यू भी अब अपनी मशीनिकल वाली एबिलिटी के लेवल फोर पर आ चुकी है। यू का पापा सोच रहा होता है मेरी ये बेटी हमेशा बस बॉस के बारे में सोचती रहती है, क्या उसकी नज़रों में मैं, मैं क्या अभी भी उसके फादर जैसा हूँ। चेन्यू सोच रहा होता है सिस्टर येन भी काफ़ी ज़्यादा ग्रेट होती जा रही है, ये वाकई में एक ऐसी लेडी है जो बॉस को भी चैलेंज दे सकती है। कि तभी जोरदार हुक्म आ जाता है, ये लोग बुरी तरह से कांप जाते हैं। चेन्यू कहता है आखिर हुआ क्या, पूरा ग्राउंड सडनली इतनी बुरी तरह से क्यों शेक हो रहा है। और फिर इसके बाद हमें सिस्टर मो को दिखाया जाता है जिसकी वजह से पूरा अर्थक्वेक जैसा माहौल हो गया था। सिस्टर मो कहती है I am sorry जयहू आज थोड़ा लिटिल हार्ड वर्क कर रहा है। चेन्यू कहता है एक्चुअली रियल बॉस तो सिस्टर मोमो है। और फिर तभी यहाँ पर बड़े वाले सिस्टर चेन्यू आ जाती है, कह रही होती है प्लीज़ तुम लोग खेलना बंद करो और जल्दी से क्रिस्टल को कलेक्ट करो, बॉस हमको बुला रहे हैं। ऐसा लगता है कि इस वाले मीटिंग में ये डिसाइड होगा कि अल्टीमेट चैलेंज में कौन खेलने जाने वाला है। और फिर दिखाया जाता है उसके बाद सुनने के बाद यहाँ पर सब लोग अलर्ट हो जाते हैं और जल्दी से काम फिनिश करते हैं।
और फिर इसके बाद हमें अंडरग्राउंड सीक्रेट रूम का सीन दिखाया जाता है। यू कह रही होती है जैसा कि तुम लोगों को पता ही है कि क्या चल रहा है, तो मुझे नहीं लगता कि अपन को बहुत छुपना चाहिए। या इन्फेंट कहता है ये एक बेहद ही स्पेशल चैलेंज है, इसलिए मैंने डिसाइड करा है कि अपनी तरफ से सिर्फ चार लोग जाएंगे मेरे साथ। वो बोलती है इन पिछले कुछ दिनों में हमने अपनी स्ट्रेंथ को काफ़ी इंप्रूव कर लिया है और साथ ही हमारे पास इतना एक्सपीरियंस भी आ गया है कि हम लोग उस चैलेंज फील्ड के अंदर एंटर कर सकते हैं। और करंट सिचुएशन को ध्यान में रखते हुए क्या ये ऑब्वियस नहीं होगा जितने ज़्यादा लोग उतना ज़्यादा बेहतर। तो आखिर आप इस तरह का डिसीजन क्यों ले रहे हो बॉस? यू भी बोलती है हाँ बॉस, अगर हम इस तरह से अलग हो जाएंगे तो स्काई will organisation के लिए आसान टारगेट बन जाएंगे। मुझे डर लग रहा है कि तभी एंटफेंट कहता है वो एक चैलेंज फील्ड है, इसलिए ये भी पॉसिबल हो सकता है कि वहाँ पर ऐसी सिचुएशन बन जाए जहाँ पर लोग एक दूसरे को मार डालेंगे, इसलिए जितने ज़्यादा लोग होंगे उतना ही बुरा होगा। यू कहती है कि एक दूसरे को मारना पिछले वाले चैलेंज में तो कभी भी किसी में भी ऐसा कुछ नहीं हुआ, आखिर हो क्या रहा है? सैन भी कहता है हाँ ये वाकई में थोड़ा अजीब है। चेन्यू कहता है कि ऐसा पॉसिबल है कि उस चैलेंज फील्ड में मेरी तरह कोई सिमिलर साइकी हो, एक सेंट या फिर ऐसे कुछ और। तो जाओ बोलती है फिर क्या ये खतरनाक नहीं होगा? या इन्फेंट कहता है कि मैंने बताया ये एक स्पेशल चैलेंज फील्ड है और इसके डिटेल के बारे में मैं उन चार लोगों को बाद में बताऊंगा जो कि मेरे साथ इन्वॉल्व होंगे और मेरे साथ चलेंगे, और बाकी के मेरे पास उनके लिए इंपॉर्टेंट टास्क है और इस टास्क को तुमको संभालना होगा मेरे सिस्टर। किंगसू कहती है भाई मैं तो तुम्हारे साथ रहना चाहती हूँ, भले ही वो चैलेंज फील्ड खतरनाक हो, लेकिन मेरे को इस बात का डर नहीं। ब्रदर अब मैं काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो चुकी हूँ, मुझे तुम्हारी प्रोटेक्शन की अब बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। मेरे को बस इस बात का डर है कि एक दिन जब मैं उठूंगी तो मैं तुम्हें अपने आसपास नहीं देख पाऊंगी। ये सुनते ही वो उसके सिर के ऊपर हाथ फेरते हुए कहता है अगर तुम मेरा टास्क नहीं सुनोगी तो तुम्हें ये कैसे पता चलेगा कि तुम ये कर पाओगी या नहीं। ये काम मैं तुमको और उन लोगों को देने वाला हूँ जो कि चैलेंज फील्ड में पार्ट नहीं लेंगे। तुम लोगों को एक ब्रांड न्यू बेस के लिए जगह ढूंढनी है, अब लोग वहाँ पर अपना एक ब्रांड न्यू बेस स्टार्ट करेंगे खुद का। किंगसू बोलती है ये तो वाकई में काफ़ी अच्छा है, लेकिन ये टास्क तो मेरे बिना भी हो सकता है, तो आखिर इसमें मेरी क्या ज़रूरत है। या इन्फेंट बताता है जिस जगह को मैंने चूज़ करा है वो हमारे पेरेंट्स से ज़्यादा दूर नहीं है, और जब आप लोग वहाँ पर अपना एक न्यू बेस स्थापित करेंगे तो वहाँ पर आप लोग अपने पेरेंट्स को भी लेकर आएंगे। यह सुनते से किंगसू हैरान हो जाती है। या इन्फेंट बोलता है तुम सब लोग भी अपने अपने रिलेटिव्स को ला सकते हो। इस बार आप लोग जहाँ पर बेस बनाने वाले हैं वो एक बेहद ही अच्छी जगह होगी, ना सिर्फ वहाँ पर रैंडम ट्रेडर्स की कमी होगी बल्कि वहाँ पर अपन को फॉर्जिंग के लिए भी थोड़े मटेरियल्स मिल जाएंगे। वो बोलती है ये तो काफ़ी अच्छी बात है, वैसे भी डोचुआन सिटी का एनवायरनमेंट अब बेहद ही अनस्टेबल होता जा रहा है और ऐसे में अगर आप लोग अपने लिए एक न्यू बेस ढूंढ लेते हैं तो ये वाकई में अपन के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात रहेगी। लिन बोलती है और मैं अपने पेरेंट्स के लिए काफ़ी ज़्यादा परेशान हो रही थी, तुम्हारा शुक्रिया बॉस, मैं भी उनको वहाँ पर लेकर आऊँगी। तभी एक बंदा पूछता है वैसे हमारे न्यू बेस का नाम क्या होगा? या इन्फेंट कहता है मैंने पहले ही एक नाम सोच लिया है, इस बेस को आप लोग जिंग हू बुलाएंगे। एक दिन जिंग हू एक नई प्यारी शुरू करेगा, हम सभी एक्लोप्लेसिव हम सभी एक्लोक्लेसिव के बाद वाली दुनिया में भी जिंदा रहेंगे और एक नई दुनिया का जन्म होते हुए देखेंगे। सैम सोचता है मैं ओरिजिनली बस जिंदा रहना चाहता था, लेकिन मुझे इस बात का एहसास नहीं था कि मैं तब तक भी जिंदा रह सकता हूँ कि दूसरी दुनिया का जन्म लेते हुए देखूँ। इसने तो मेरे मन में एक नई उम्मीद।
भर दी है। चीनी सोचा होता है पुराना बॉस तो हमेशा इस बारे में सोचता रहता था कि कैसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मारा जाए और हर दिन कुछ क्रिस्टल इकट्ठा कर लिया जाए। कभी भी बॉस ने किसी नई दुनिया के बारे में नहीं सोचा और लगता नहीं कि कोई बॉस इसके बारे में सोचेगा भी। इस पल जब मैंने बॉस एंड फ्रेंड की बात सुनी मैं वाकई में रोना चाहता था। यू का पापा सोच रहा होता है पहले मुझे कभी भी इस चीज़ का विचार नहीं आया, मुझे उम्मीद नहीं थी कि ऐसे यंग पर्सन भी इतने जागरूक होंगे। मेरी बेटी की नज़रें तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी हैं। और वो दोनों सिस्टर सोच रही होती हैं हमारा बॉस हमेशा हम लोगों को एक नई उम्मीद दे देता है कि तभी यान फ्रेंड बोलता है अब से तुम छू जियायुन तुम नए बेस के इंचार्ज होगी। जियायुन सभी छोटे बड़े मामलों पर फैसला करेगी और मुँह उसकी ड्यूटी के में काम करेगी, अपने पूरे दिल से उसकी मदद करना। ये सुनते से वो दोनों हैरान हो जाते हैं। जो उठ के खड़ी होती है, कह रही होती है लेकिन बॉस और सोच ही होती है एक नया बेस बनाने की वजह मैं तो बॉस के साथ जीने और मरने की आशा रखती हूँ, मेरे को भी उस चैलेंज फ़ील्ड में कंट्रीब्यूट करना है। कि तभी यान फिन उठ के मुँह को वो मैप थमा देता है। मुँह भी कहती है लेकिन मैं, और वो भी सोच रही होती है बॉस ने हमको ये काम दे दिया, इसका मतलब ये है कि हम दोनों ही उस चैलेंज फ़ील्ड में नहीं जाने वाले। यान फिन कहता है मुझे नहीं पता कि तुम ये कर सकती हो या फिर नहीं, लेकिन मैंने पहले ही उन पर्सन को चुन लिया है जिनके बारे में मुझे लगता है कि वो बहुत ही ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल और भरोसे करने लायक योग्य हैं। चू जियान उनके पास लीडरशिप का एक्सपीरियंस है और साथ ही स्ट्रॉन्ग एबिलिटीज़ भी, और मोमो के पास एलियन स्पीसीज से भी बात करने की एबिलिटी है और साथ ही उसके पास एक बेहद ही तेज़ दिमाग है। अगर तुम दोनों में से कोई भी ऐसा नहीं करना चाहता तो हमारे बेस पर कोई भी नहीं है जो ऐसा कर सकता है। अब ये सुनने के बाद दोनों लड़कियाँ पिघल जाती हैं। चू सोचती है बॉस ने यहाँ पर मेरी इस तरह से तारीफ़ की है, अगर मैंने यह टास्क फेल कर दिया तो मैं उनको चेहरा कैसे दिखाऊंगी। और मोमो भी सोच रही होती है बॉस ने यहाँ पर कहा कि मैं सबसे ज़्यादा रिलायबल पर्सन हूँ, तो अब यहाँ पर मेरे पास रीज़न ही नहीं है उनकी इस बात को रिफ्यूज़ करने का। शू बोलती है बॉस परेशान मत होइए, न्यू बेस का काम बस मेरे ऊपर छोड़ दीजिए। मोमो भी बोलती है मैं भी अपनी तरफ से बेस्ट करने की कोशिश करूँगी। यान फ्रेंड कहता है तो अंकल यान एन यू चू जियाओ वैन और अंकल बू आप चारों मेरे साथ उस अरेना फील्ड में चलोगे और बाकी के लोग हमारे बेस का काम तुम्हारे ऊपर ही डिपेंड है। यान फ्रेंड सोचता है बहुत अच्छा, अब मैंने सभी लोगों को उनका टास्क दे दिया है तो टाइम आ गया है। वो सभी खड़े होते हुए कहते हैं ठीक है बॉस। और फिर हमें बताया जाता है कि अब बस आठ घंटे ही बाकी हैं अल्टीमेट चैलेंज कोर्स को ओपन होने के लिए। दिखाया जाता है कुछ लोगों की टीम ऑलरेडी निकल पड़ी होती है उस बेस के लोकेशन को ढूंढने के लिए। चुकी थी है बॉस ने मैप के ऊपर जिस जगह को मार कर रहा है वो हेटियान सिटी के साउथ वेस्ट साइड पर लोकेट करती है। हमें इस बार जितना पॉसिबल हो सके शहर से बचना होगा, शहर में ज़ॉम्बीज़ के भीड़ से घिरने से बचना होगा, सभी के रिलेटिव्स को ढूंढना होगा और एक नया बेस बनाना होगा। वो बोलती है वो जगह तो हमसे 2000 किलोमीटर से भी ज़्यादा दूर है, हमें से ज़्यादातर लोग सुपर पावर वाले लोग हैं, लेकिन फिर भी हमें ऑर्डिनरी लोगों का भी ध्यान रखना होगा। सभी ये लोग ये बात याद रखना, वो लोग अपने किसी भी कंपेनियन को नहीं छोड़ेंगे। वो सभी कहते हैं यस मैम। और फिर इसके बाद हमें यानफिन का सीन दिखाया जाता है जो कि किसी ऊंची से बिल्डिंग पर होता है। कहता है ऐसा लगता है कि वो लोग अभी ठीक हैं और काफ़ी अच्छा कर रहे हैं, वो बहुत जल्दी ही सेफ एरिया से बाहर निकल जाएंगे, लेकिन उन्हें आराम करने के लिए खुद के ऊपर ही डिपेंड रहना होगा। यानफिन सोचता है मैंने उस मैप के ऊपर जो जगह मार्क करी है मेरे प्राइवेट लाइफ में उस जगह के ऊपर स्काई व्हील ऑर्गेनाइजेशन का मेन बेस बना था और 10 साल बाद वो बेस चाइना के सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट बेस में गिना गया।
ऐसा लगता है कि मैंने इस बार स्काई विल ऑर्गेनाइजेशन से उनका बेस छीन लिया है, जो कि उनका फ्यूचर में होने वाला था, लेकिन अब नहीं। यह इन्फेंट कहता है टाइम हो चुका है तो चलो शुरू करते हैं। वो सब भी रेडी हो जाते हैं। यह इन्फेंट फटाक से यहाँ पर अपने शेडोज़ को निकाल लेता है, शेडोज़ आर्मी को, और उन सबके शेडोज़ के अंदर भेजना शुरू कर देता है। यू कह रही होती है आखिर ये क्या चीज़ है। चू जियाओबेन बोलती है आखिर ये अजीब सी शेडो क्या है। यू का पापा बोलता है क्या ये शेडो हमारी कंपेनियन है। और वो जोरमैन पूछता है बॉस का ये तुम्हारी सुपर नेचुरल पावर है। ये इन्फेंट बताता है ये मेरी शेडोज़ है, ये मेरी पावर है और साथ ही मेरी क्रिएशन भी। इनमें से हर एक शेडो के पास फोर्थ लेवल जितनी पावर है और अगर ये मर जाते हैं तो ये गायब नहीं होंगे, उल्टा मेरे पास लौट कर आ जाएंगे, इसलिए तुम इन्हें बेझिझक आराम से यूज़ कर सकते हो अपने क्रिटिकल मोमेंट्स पर। चू जियाओबेन बोलती है क्या तुम्हारा मतलब ये है कि अल्टीमेट चैलेंज के दौरान हमें अपनी जान गंवाने का खतरा हो सकता है? यह इन्फेंट हमें जवाब देता है और बोलता है किसी तरह से उस चैलेंज फील्ड के कुछ सीक्रेट्स के बारे में मुझे पता है। इस चैलेंज फील्ड में ना सिर्फ एलियन मॉन्स्टर्स होंगे बल्कि साथ ही कुछ अजीब से रूल्स भी होंगे और साथ ही वहाँ पर लोगों को रैंडमली सिलेक्ट किया जाएगा एक डेड मैच के लिए और मैं और स्काई बिल हो सकते हैं, लेकिन साथ ही तुम और मेरा भी सामना हो सकता है। ये सुनते हुए यू बोलती है तो फिर ऐसा कोई रास्ता नहीं है कि आप लोग इस सिचुएशन को अवॉइड कर लें। ये इन्फेंट कहता है हमें एक दूसरे को मारने से रोकने का बस एकमात्र तरीका यही है कि उन्हें मार उन्हें खुद को मारने ना देने की कोशिश करो। और वैसे ये शेडोज़ मेरा खून ढूंढ सकते हैं जिसे तुम पहचान लोगे कि मैं ये मैं हूँ और मैं तुम लोगों से वहाँ पर कभी नहीं मिलूंगा। यह इन्फेंट सोचता है मेरी पिछली लाइफ में अल्टीमेट चैलेंज एरिया में ब्लडी किलिंग ने लवर्स को भागने नहीं दिया था, लेकिन सिर्फ जुड़वा भाइयों की एक जोड़ी शुरू से लेकर अंत तक वो एक सेम चैलेंज एरिना फील्ड में नहीं आए, उन्हें सेम डेड मैच के लिए नहीं चुना गया। इसका मतलब यह है कि सिमिलर या फिर आइडेंटिकल चीज़ को वो अरेना ऑटोमेटिकली एक ही पर्सन के तौर पर कंसिडर करता है और बिना किसी डाउट ये तो बात के लोगों का बस तुक्का भी हो सकता है। अगर इस मिनट ने काम नहीं किया तो तुम एक समय पर केवल एक ही कदम आगे बढ़ सकते हो, कम से कम ये उनके डर को दूर कर सकता है। अंकल यन कहता है ऐसा लगता है कि मेरी तरह अच्छी फाइट नहीं कर सकता, इसलिए बस छुपा दो इसे, यही ठीक होगा। यू बोलती है इसकी ये शील्ड तो काफ़ी ज़्यादा लार्ज है, क्रिटिकल मूवमेंट पर जब मेरे हेल्प करेगी है तब क्या इस शील्ड से प्रॉब्लम नहीं होगी। जॉबू बोलती है क्या इस गार्ड को बॉस ने इस बात को ध्यान में रखकर मेरे लिए चुना है कि मेरी ये एबिलिटी मेले कॉम्बैट के लिए सुटेबल नहीं है। और वो शेडो मैन बोलता है मैं तो समझ गया अच्छे से। और फिर इसके बाद दिखाया जाता है यहाँ से उसी बिल्डिंग से कूद जाता है और अपने पैरों से आइस निकालता हुआ नीचे की तरफ स्लाइड करके पहुंच जाता है। और फिर यहाँ पर यहाँ लोगों को बताना स्टार्ट करता है स्काई बिल के चार सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट लोगों के बारे में और स्काई बिल का वो बॉस झू लिंगयुन, इन लोगों से डील करना चैलेंज अरेना से डील करने से भी बेहद मुश्किल होने वाला है, लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ कि एंड में हमें से कोई भी नहीं हारेगा। वो सभी कहते हैं यस बॉस। और फिर इसके बाद हमें डूशन सिटी की फर्स्ट रैंक है सेंटर का सीन दिखाया जाता है। वहाँ पर अल्टीमेट चैलेंजर ट्रेडर अपेयर हो जाता है और फिर यहाँ पर एंड भी आ जाता है अपने टीम के साथ आइस का रास्ता बनाते हुए और कह रहा होता है द अल्टीमेट चैलेंजर हम लोग यहाँ पर आ चुके हैं और साथ ही वो उस पत्थर पे आ जाते हैं। यन कह रहा होता है ऐसा लगता है कि आप लोग स्काई व्हील के उन लोगों से पहले यहाँ पर आ गए। और फिर तभी दिखाया जाता है उन लोगों के ऊपर एक ज़बरदस्त प्रेशर लगता है, वो सभी थोड़े झुकते वो सभी थोड़े झुकते से जाते हैं। यन कहता है ऐसा लगता है कि ग्रेविटी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्गर हो गई है, मेरी बॉडी बहुत ज़्यादा हैवी फील हो रही है। पीछे वाला बंदा बोलता है ऐसा लगता है कि स्काई व्हील के लोग आ गए हैं, जबकि जान वो यान फैन की तरफ देख रही होती है, कह रही होती है ये तो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, अगर मेरा बॉडी लेवल भी इसके जितना हो जाता तभी मुझे डर है कि मैं यहाँ पर ढंग से खड़ी नहीं हो पाती। यान फैन कहता है ये वो ये जिसके बारे में मैंने तुम लोगों को बताया था, sky feel sky wheel organisation के चार सबसे ज़्यादा पावरफुल लोगों में से एक, इसकी एबिलिटी ग्रेविटी है और अराउंड इसका लेवल फाइव होगा। ये सुनते से वो लोग थोड़े हैरान हो जाते हैं और फिर यहाँ पर एक लड़की चलती हुई आती है और फिर साथ ही पूरी टीम में खड़ी हो जाती है यहाँ पर माउंटेन के आसपास। और फिर हमें बताया जाता है यही लोग हैं सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट लोग स्काई व्हील ऑर्गेनाइजेशन के। और ये बीच वाला जो सबसे आगे खड़ा है ये स्काई व्हील का किंग है बॉस झू लिंगयून। और लू अपने ग्रेविटी वाले बंदे से बोलते हैं कि ये कुछ ज़्यादा हो रहा है, ऐसा मत करो, आफ्टर ऑल ये अब हमारे कॉमरेड्स है। यह सुनने के बाद वो अपने ग्रेविटी रिटर्न कर लेती है, बोलती है अब जबकि किंग का ऑर्डर है तो मेरे को ये करना ही पड़ेगा। दिखाया जाता है वो लोग सोच रहे होते हैं तो ये लोग ये हमारे नेक्स्ट अपोनेंट्स हैं और जिस तरह की इन्होंने यहाँ पर हरकत करी है या ये शो करते हैं कि हमारे डिसरिस्पेक्ट कर रहे हैं और ये लोग वाकई में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है जैसा कि बॉस ने हमसे कहा था। जो हाथ बढ़ाते हुए कहता है मेरे सबऑर्डिनेट्स काफ़ी रूड थे, प्लीज़ उन्हें ब्लेम मत करिएगा मिस्टर येन, इस बार मैं तुमसे हेल्प मांग रहा हूँ, इसमें अपन दोनों का ही फ़ायदा हो सकता है। और मेरे आदमियों को ये पता चला है कि चाइनीज अरेना में अपन का सामना बहुत सारे हाई लेवल म्यूटेड प्लांट और ज़ॉम्बीज़ के साथ होने वाला है चाइनीज अरेना के अंदर। तो बचे हुए ह्यूमन स्पीसीज के तौर पर हमारी रेस के लिए अपन को एकजुट होकर सर्वाइव करना चाहिए। और साथ ही वो उसकी तरफ हाथ बढ़ाता है और उसके साथ लोग सोच रहे होते हैं हमारे बॉस ने बोला है कि हमें यहाँ पर थोड़ा दोस्तों की तरह बिहेव करना होगा, हमें थोड़ा संयम रखना होगा। उसमें बस तीन वीकनेस है और वो भी उतनी बड़ी वीकनेस नहीं। इस बच्चे को क्या लगता है कि हमारे बॉस के सामने ऐसे खड़े हो सकता है, हम लोग तो बस इन लोगों को तोप के चारे की तरह यूज़ करने वाले हैं, इसलिए अभी पीछे हटे हुए हैं। यह सोच रहा होता है मुझे उन लोगों की आंखों में किलिंग इंटेंशन दिखाई दे रहा है, मुझे डर है कि अरेना फील्ड में अपन को उनका भी सामना करना पड़ेगा। वो और वो अभी यहाँ पर आए और दूसरों को धमकाना शुरू कर दिया। हमारे बॉस को उन पर रेड करना चाहिए था, लेकिन ये चीज़ इतनी बड़ी भी नहीं कि हम इसके लिए परेशान हो। या इन्फेन उससे हाथ मिला लेता है और कहता है मैं उम्मीद करता हूँ कि तुमको और मेरे को वो मिले जो अपन चाह रहे हैं। लू बोलता है बहुत ही अच्छी बात कही, तो चलो अब स्टार्ट करते हैं। स्काई व्हील का एक बंदा ट्रेडर के सामने एक क्रिस्टल कोर का बॉक्स खोल के रख देता है, कह रहा होता है ये रहा क्रिस्टल, जल्दी से चैलेंज फील्ड को ओपन करो। और फिर दिखाया जाता है वो ट्रेडर इन सभी लोगों के लिए चैलेंज फील्ड जनरेट कर देता है और दरवाज़ा ओपन कर देता है। वो लोग अंदर जाने लगते हैं। स्काई व्हील का बॉस जाने से पहले बोलता है तुमको गुड लक। और फिर इसके बाद हमें किसी बीच का सीन दिखाया जाता है। एक बीच जो कि बड़बड़ा रहा होता है क्या मैं इंसान हूँ या इंसान क्या होता है, और कुछ बीस्ट उसी की तरफ ही देख रहे होते हैं। वो हैरानी से पता नहीं खुद को ही देख रहा होता है। शायद एक बकरी आती है उसके पास तो वो उसको मार के उसका दिल निकाल लेता है। कह रहा होता है क्या ये एक इंसान है, क्या ये एक इंसान का दिल है, कि तभी उसके पास भी वैसे ही दरवाज़ा ओपन होता है उसी इलाके में। सभी बीच देखते हैं उस दरवाजे को और फिर उसके अंदर चले जाते हैं। और वो ग्रीन वाला मॉन्स्टर भी देख रहा होता है उस दरवाजे को, कहता है अगर मैं उस दरवाजे से बाहर जाऊँगा तो क्या मैं इंसान बच जाऊँगा। और फिर इसके बाद हमें किसी दूसरी जगह का सीन दिखाया जाता है, वहाँ पर भी ऐसी दरवाज़ा ओपन होता है और वहाँ पर भी कुछ लोग मौजूद रहते हैं, कह रहे होते हैं इस दरवाजे के पास जो लोग हैं वो बस हमारा खाना होंगे। और फिर इसके बाद हमें यानफेन का सीन दिखाया जाता है, ये वो लोग भी इस चैलेंज फील्ड के अंदर एंटर कर चुके हैं। ये इन्फेंट कह रहा होता है क्या ये अल्टीमेट चैलेंज एरिया है, इसके अंदर से जो एनर्जी का अमाउंट रिलीज हो रहा है ये तो वाकई में स्कैरी है और अभी सभी लोगों को बिल्कुल नई तरह सेम सिचुएशन में भी होना ही चाहिए। चलो अब जाने दो, मैं यहाँ पर गिव अप नहीं करने वाला। और साथ ही वो ज्वाइन का बटन दबा देता है। जैसे वो बटन दबाता है उसके सामने विंडो ओपन होती है, क्या तुम अल्टीमेट चैलेंज एरिना में पार्टिसिपेट करना चाहते हो या फिर गिव अप करना चाहते हो। और दूसरी विंडो पे लिखा हुआ रहता है जो भी जीतेगा उसे काफ़ी ज़्यादा हाई रिवॉर्ड मिलेगा और अगर हार गए तुम तो तुम अपनी सारी पावर्स को खो दोगे। और फिर साथ ही एलिफेंट के आसपास कुछ होता है और फिर उसके सामने डबल से एक और विंडो ओपन होती है, तुम्हारा स्वागत है चैलेंज में, वेलकम योर बैटल नाइटमेयर। और फिर साथ ही यहाँ पर शायद रूल्स आ जाते हैं। पहले में बताया जाता है कि इस चैलेंज में तुमको रैंडमली थ्री रिमेल्स के अंदर ट्रांसपोर्ट किया जाएगा, वहाँ पर तुमको तीन मिशन मिलेंगे और कंप्लीट करने पर तुम्हारे लिए रिवॉर्ड रैंडमली जनरेट होगा और तुम उन मिशंस को आधे में बिल्कुल भी नहीं छोड़ सकते। और साथ ही इस चैलेंज फील्ड में भी तुम आधे से बिल्कुल भी आउट नहीं हो सकते। और दूसरा रहता है कि चैलेंज रहना तुमको तुम्हारी परफॉर्मेंस के हिसाब से स्कोर देगा और टेन सबसे ज़्यादा हाईएस्ट स्कोर है और जो भी जीतेगा उसे कई सारे रिवॉर्ड मिलेंगे और जो चैलेंजर फर्स्ट रैंक पर आएगा उसे गॉड से लव रिसीव होगा और इस दुनिया के ट्रुथ के बारे में पता चलेगा, ट्रुथ सच्चाई सामने आएगी। और फिर एक और विंडो ओपन होती है, बताया जाता है कि तुम्हारा ट्रांसफॉर्मेशन स्टार्ट हो रहा है, प्लीज़ पैनिक मत करना। या इन्फेंट कहता है गॉड लव इस दुनिया की सच्चाई, क्या ऐसा हो सकता है कि ये रियल रीज़न है जो मेरे प्राइवेट लाइफ के स्काई बिल की ऑर्गेनाइजेशन थी वो इस अल्टीमेट चैलेंज के बाद एकदम से राइज कर गई, उसका रीज़न शायद यही हो सकता है। और फिर साथ ही बूम होता है, या इन्फेंट को किसी जगह पर टेलीपोर्ट कर दिया जाता है और बताया जा रहा होता है कि इस चैलेंज में बस दो एंट्रेंस है और करंटली सेवन पीपल हैं और three hundred seventy six mutants ने पार्टिसिपेट करा है इसमें। यह इन्फेंट इस डेजर्ट में टेलीपोर्ट हो जाता है, कह रहा होता है तो पहले मेरे को इस डेजर्ट में टेलीपोर्ट किया गया है, मैं हैरानी में हूँ कि अब आखिर इसमें और कौन हो सकता है। और साथ ही वो सोच रहा होता है अब कौन वैसे मेरे स्पेस में ट्रांसपोर्ट होने वाला है कि तभी उसके साइड में दरवाज़ा खुलता है और उसके अंदर से जेंटियान बाहर आता है। कह रहा होता है मेरी बुरी किस्मत में तुम लोगों के साथ बिल्कुल भी ज्वाइन नहीं होना चाहता था, अगर बॉस को तुम्हारी हेल्प की ज़रूरत नहीं होती तो मैं अभी तुमको यहीं पर मार चुका होता। या इन्फेंट कहता है क्या इत्तेफाक है, मैं भी सेम यही चीज़ सोच रहा था। वो बंदा गुस्सा हो जाता है, कह रहा होता है क्या तू भूल गया मैं तेरे से तभी यहाँ पर बिल्कुल भी मैच नहीं करना चाहता। जेंटियान बोलता है इस चैलेंज फील्ड पर अभी तो और भी लोगों को टेलीपोर्ट किया जाएगा, मेरे को हैरानी है कि यहाँ के बॉस का लेवल कितना होगा। और बाय the way क्या तुम्हें गॉड लफ्स के बारे में कुछ पता चला? या इन्फेंट कहता है ऑफ कोर्स, लेकिन ये मिलेगा कैसे इसका जवाब अभी तक नहीं पता है। और वो सोच रहा होता है सभी लोगों को बिल्कुल वही सेम नियम मिले हैं, सभी को सिर्फ उतनी ही जानकारी मिली है। और वैसे देखा जाए तो इसमें बिल्कुल इन्फॉर्मेशन थी ही नहीं, लेकिन एक्यूमुलेशन पॉइंट्स का यूज़ विनर को और लूज़र को डिटरमाइन करने के लिए किया जाएगा। तो आखिर मैं यहाँ पर पॉइंट कैसे अर्न कर सकता हूँ। और फिर साथ ही उन लोगों के आजू बाजू आकर एक घेरा सा बन जाता है। जेंटियन कहता है लगता है कि और भी गाइस आ रहे हैं। और फिर साथ ही यहाँ पर कई सारे गेट्स और फायर टाइप के निकलती है और बहुत सारे बेस्ट आ जाते हैं। और फिर साथ ही यहाँ पर कुछ इंसान भी टेलीपोर्ट हो ही जाते हैं। लड़कियों में से एक कहने लगती है आखिर यहाँ पर ये म्यूटेंट मॉन्स्टर्स कैसे आ गए। दूसरी लड़की बोलती है अब कौन सा ब्रदर मेरे को बचाएगा, मैं प्रॉमिस करती हूँ कि मैं उसको एकदम कंफर्टेबल कर दूंगी।
जबकि एंडफन सोचा होता है ऐसा बिल्कुल नहीं सोचा था कि यहाँ पर इतने सारे लोग आ जाएंगे। वैसे ये थोड़ा डिफिकल्ट है डील करना। और वैसे जब मैंने इस चैलेंज फील्ड के अंदर एंटर करा था तब तो यहाँ पर कोई भी मोशन नहीं था। ऐसे चैलेंज फील्ड में एक और अनदर एंट्रेंस हो सकती है और फिर साथ उन लोगों के सामने विंडो ओपन होती है। तुम सभी का स्वागत है लैंड ऑफ एंडलेस डेजर्ट में। प्लीज़ जिंदा रहने की कोशिश करना और लॉर्ड ऑफ सैंड को हराना। ये एंडफन कहता है क्या लॉर्ड ऑफ सैंड इस पूरी जगह पर बस रहते रहते अगर हम लोग अलग हुए तो मेरे को डर है कि बॉस को हराना बिल्कुल इम्पॉसिबल हो जाएगा। कि तभी यहाँ पर हलचल शुरू हो जाती है। काफ़ी सारे पेशेंट लोगों की तरफ बढ़ रहे होते हैं। झंडे चलाते हुए कहता है सभी लोग इकट्ठे हो जाओ, the lord of the sand और ये म्यूटेंट्स हमारे दुश्मन हैं। इस बार ये मिशन सर्वाइव करने का है तो हम ह्यूमंस को इकट्ठा होकर ये करना होगा। कि तभी इनमें से एक लड़की पीछे की तरफ निकल लेती है, कहती है मैं यहाँ पर इन लोगों के साथ नहीं रह सकती, मेरा अलग होना ही बेटर होगा, इससे मेरे सर्वाइवल के लिए बेटर बेटर चांस होंगे। जबकि बाकी की दो लड़कियां चिल्लाना शुरू कर देती है और बोलती है मैं यहाँ पर मरना नहीं चाहती ब्रदर, प्लीज़ मेरे को प्रोटेक्ट करो। कि तभी यहाँ पर रेत में से एक बड़ा सा मॉन्स्टर निकलता है और दो लोगों को खाने लगता है। उनमें से एक तो उछक के फटाक से उसे बच जाता है, दूसरी भी उछकती है बट वो मॉन्स्टर की चपेट में आ जाती है करके कह रही होती है ब्रदर प्लीज़ मेरे को हेल्प करो, अगर तुमने मेरे को बचा लिया तो मैं तुम्हारे लिए कुछ भी करूँगी, प्लीज़ मेरे को बचा लो। और वो रेत में घसटती हुई जा रही होती है और मदद के लिए उसकी तरफ हाथ बढ़ाती है, कह रही होती है जल्दी जल्दी से मेरी मदद करो ब्रदर, जल्दी से अपना हाथ दो ब्रदर, अगर तुमने मेरे को यहाँ से बाहर निकाल दिया तो मैं तुम्हारे लिए वो सब कुछ करूँगी जो भी तुम चाहते हो। लेकिन वो टकला बंदा उसकी तरफ देखता भी नहीं, वो चिल्लाती रह जाती है ब्रदर प्लीज़ मत जाओ, और वो सांप उसको खा जाता है और साथ ही रेत के अंदर डबल से घुस के चला जाता है। वो बंदा सोचता है तो अब the lord of sand Rimmel disappear हो गया, ऐसा लगता है कि अब वो थोड़े टाइम तक फिर के साथ अटैक नहीं करेगा। वो लड़की सोचती है ऐसा लगता है कि एक पर्सन को खाने के बाद लॉर्ड ऑफ सैंड डिसअपियर हो गया थोड़े टाइम के लिए, यही उसके अटैक में थोड़ा गैप है और साथ ही हमको यहाँ पर सांस लेने के लिए थोड़ा टाइम मिल गया है। और वो बंदा भी डरते हुए वहीं बैठ आता है, सोच रहा होता है काफ़ी ज़्यादा डरावना था, उसने उस पर्सन को बस एक झटके में खा लिया। मेरे को डर है कि इस सिचुएशन में कोई भी मदद के लिए हाथ आगे नहीं बढ़ाएगा, यहाँ पर मॉरल्स किसी काम के नहीं। जबकि एंड फैन तो उन दोनों लड़कियों की तरफ देख रहा होता है और सोच रहा होता है इस जगह पर सेक्सुअलिटी को ये लोग अपने टूल की तरह यूज़ करके दूसरों को मैनिपुलेट नहीं कर सकते। ये दोनों लड़कियां मुझे डर है कि ये बहुत जल्दी मारे जाएंगे यहाँ पर।
पर।
तभी एंडफैन के सामने एक विंडो ओपन हो जाती है। हमारे पास टोटल थ्री पॉइंट अवेलेबल है, तो प्लीज़ अच्छे से वर्क करिएगा। एंडफैन सोचते हैं इस रिवेल से हमको टोटल थ्री पॉइंट मिलेंगे क्या, आखिर इसका क्या मतलब हुआ। और बस गाइस इस एपिसोड के लिए इतना ही है, बाकी की स्टोरी आप लोग नेक्स्ट एपिसोड में जानेंगे। जब तक के लिए टू बी कंटिन्यूड।